चलिए गाइस, आज जो टॉपिक हम लोग आपके लिए लाए हैं वो है आपके लिए purchase and sales order. Tally Prime हो, टेली 9 हो, टेली ईआरपी हो, order कभी नहीं बदलता है। करने का तरीका सेम वैसे ही होता है, बट इतना सा डिफरेंट होता है कि टेली का कोई सा भी वर्जन हो, इसमें जो चेंज होता है वो बेसिकली एनवायरनमेंट चेंज होता है, लुक चेंज होता है। तो आपको लुक से घबराना नहीं है, आपको ये चीज करना है कि एक्चुअल में ये चीज होगी कैसे, और इन चीजों को अगर आपको करना है तो आपको आज पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। और इस वीडियो के बाद आप बिजनेस में सप्लायर से कैसे कैसे order लिए को दिए जाते हैं सप्लायर को, माना जिस व्यक्ति से आप माल purchase करते हैं उसे क्रेडिटर्स कहा जाता है। तो हम उसे order देते हैं तो माल आता है तो उसकी एंट्री कैसे करेंगे, और मेरा कस्टमर जिसे मैंने order दिया था अगर अब उससे माल आएगा तो वो कैसे आएगा, इन दोनों चीजों को हमें कैसे करना है। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो में इसी चीज को देखने जा रहे हैं कि आज आपको purchase order, sales order, debit delivery note and credit note, ये Delivery Note के साथ साथ Receipt Note, इन सारी चीजों को आप कैसे करेंगे। तो चलिए आज हम लोग एक एक, एक चीज को करके पहले समझते हैं ये चीज है क्या। तो यहां पर सबसे चीज समझने वाली जो चीज है वो ये है कि आपका जो प्रोफेशन, आपका जो बिजनेस है, पहले हम उसको समझते हैं। देखिए मैं हूं NETLINK। अब मैं NETLINK हूं, मेरी कंपनी है। आप भी जानते हैं कि जब कोई व्यक्ति अपना बिजनेस स्टार्ट करता है तो उसके पास कोई प्रोडक्ट नहीं होता है, पैसा होता है, प्रोडक्ट नहीं होता है। उसे अपने बिजनेस के लिए कुछ जो माल purchase करना है वो उसकी लिस्टिंग तैयार करेगा कि मुझे कितने माल का order देना है। और आपका order देने का मीनिंग ये नहीं होता कि पूरा माल आएगा। भाई आपने कंपनी को order कर दिया, बट कंपनी बोल रही कि हमारे पास वो माल नहीं है, तो 10 पीस का बोला तो 2 ही पीस भिजवाया। तो आपके पास जब बड़ा बिजनेस होगा तो आप order कैसे मेंटेन करेंगे। तो चलिए अभी हम लोग इस चीज को समझते हैं। पहली बात, मैं हूं NETLINK, यानी कि मेरी कंपनी है और मैं, मेरा बिजनेस जो है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स का, मतलब टीवी का। तो क्या चाहते हैं हम लोग, मैंने क्या करा कि भाई मुझे कुछ प्रोडक्ट की जरूरत थी, मैंने अपनी कंपनी जिससे मैं माल purchase करूंगा उस कंपनी को मैंने बोला मुझे 10 पीस एलजी के टीवी मुझे चाहिए। ये मैंने order किसको दिया? मेरी कंपनी जिससे मैं हमेशा माल purchase करता हूं, उस कंपनी का नाम है मान लीजिए एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स भोपाल। ये जिस कंपनी को मैंने order दिया ये उस कंपनी का नाम था। order गया, कंपनी ने मेरे को क्या बोला कि सर हम माल आपको भिजवाते हैं। अब क्या हुआ, ये order हमने कितनी तारीख को दिया, फर्स्ट अप्रैल 2023 को मैंने माल का order दिया। अब क्या हुआ, दो दिन बाद जब माल मेरी ट्रांसपोर्ट से मेरी शॉप पे पहुंचा, तो जब ट्रांसपोर्ट वाले ने मुझे माल दिया तो मैंने देखा कि मैंने 10 पीस का order किया था, तो मैं मुझे टोटल माल 10 पीस आ गया। तो मैं क्या करूंगा, कंपनी को एक Receipt Note दे दूंगा कि ठीक है 10 पीस के order थे, 10 पीस आ गए, कोई बात ही नहीं है। तो जब हमारे पास माल आ जाएगा तो हम कंपनी को देंगे Receipt Note कि भैया हमें माल प्राप्त हो गया है, अब आपको माल भेजने की जरूरत नहीं है। परंतु यहां क्या हुआ कि आपको पूरा माल का order दिया था, पूरा आ गया तो तो कोई टेंशन ही नहीं है। बट ऐसा कोई जरूरी थोड़ी है कि हमेशा आपके पास पूरा ही माल आएगा, ऐसा कोई पक्का नहीं है। हो सकता है कि कंपनी में गुड्स अवेलेबल नहीं हो, तो मान लीजिए ऐसा भी हो सकता है, ये सेकंड पार्ट मैंने बता रहा हूं। मैंने 10 पीस का order किया था कंपनी को, अब कंपनी ने जब मुझे माल भिजवाया, मैंने purchase order दिया था, अब जब कंपनी से माल पहुंचा मेरे पास तो मुझे मान लीजिए 10 में से केवल 8 पीस ही पहुंचे, तो मैं कंपनी को क्या बोलूंगा कि मेरे पास 8 पीस आए, अभी 2 और लेना है। तो ये 2 और लेना है, इसके लिए मैं जब आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा ना, तो उस समय purchase order pending order जिसको हम बोलते हैं, order पेंडिंग भी शो करेगा। तो purchase order का मतलब होता है जब हमें कोई प्रोडक्ट purchase करना होता है तो हम अपनी कंपनी को माल का order देते हैं और जो माल आ जाता है तो हम उसे ये कंफर्मेशन देते हैं कि हमने जो माल order किया था वो हमारे पास आ चुका है, और उस कंफर्मेशन को बोला जाता है लाइक Receipt Note. तो हमारा जब Receipt Note और ये जब चीज हो गई तो अभी हम यहां पर चलते इस टाइप का हमारा purchase order होता है। मैंने जो भी प्रोडक्ट का order दिया वो order मैंने किया था, तो वो order की रिसिप्ट मेरे पास इस तरीके की रहेगी। तो चलिए अभी हमने ये वाला देखा, अब हम चलते हैं ठीक उसी प्रकार से ये जो आएगा इसे बोला जाता है sales order, यानी कि purchase का ठीक उल्टा sales order. मेरे कस्टमर ने मुझे बोला कि भाई मुझे कुछ प्रोडक्ट की आवश्यकता थी। अभी NETLINK के पास 10 पीस टीवी है, है क्यों? क्योंकि मैंने अब purchase order दिया था। अब एक कस्टमर आ गया, ये कस्टमर आया, मान लीजिए ये कस्टमर ग्वालियर का है और इस कस्टमर ने मुझे order दिया, मतलब कस्टमर ही तो सप्लायर को order देगा। तो कस्टमर ने order दिया कि सर मुझे 5 टीवी की जरूरत है, तो मैंने order तो एक्सेप्ट कर लिया। अब order एक्सेप्ट कर लिया, 2 दिन बाद मैंने इस कंपनी को माल भिजवा दिया, पूरे 5 पीस भिजवाए, तो बात कुछ भी टेंशन ही नहीं है। तो कंपनी मुझे क्या भेजेगी, मतलब जिसको माल मिल गया वो मुझे क्या बोलेगा कि आपका माल मुझे मिल गया, Delivery Note. और इसको मैं एग्जांपल कभी-कभी देखना, जब आपको ट्रांसपोर्टर माल को डिलीवर करने आता है तो वो आपको सिंपल सा बोलता है कि इस चालान पे सिग्नेचर कर दीजिए। जब आप उस प्रोडक्ट को खोलेंगे तो सिंपल सी बात है, पूरा माल आ गया तो कोई टेंशन नहीं है। बट आपने 5 का order कस्टमर ने किया था, आपके पास 3 ही पीस अवेलेबल थे, तो आपने कस्टमर को कितने भिजवाए, 3 पीस। तो कस्टमर भी आपको Delivery Note कितने की देगा, 3 पीस की। तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट जो वर्ड है वो है कि आपको मेरी कंपनी है, मैं NETLINK हूं, मैंने सप्लायर को order किया था तो मेरे पास आया तो सप्लायर को मैंने दिया Delivery Note, मेरे कस्ट Receipt Note. जब मैंने मेरे कस्टमर को माल भेजा, उसको माल पहुंच गया, तो मेरे कस्टमर ने क्या बोला कि आपके द्वारा भेजा गया माल मुझे डिलीवर्ड हो गया। वो डिलीवर्ड हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, Delivery Note. तो इन चीजों को जब हम यहां पर देखेंगे प्रैक्टिकल मोड में तो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि आपकी एंट्री कैसे आती है। और ये हमारा sales order, purchase order जो अभी हमने sales order किया, ये आ गया। अब यहां पर जो चीज है, जब हम इसका डिस्प्ले देखने जाएंगे, order प्रोसेसिंग देखने जाएंगे, तो वहां पर आपको माल का पेंडिंग भी बताएगा, कितना माल बाकी है। अब जो माल बाकी है ना, उसके बाद 2 दिन बाद माल पहुंचा तो हम 2 दिन बाद फिर उसको sales order की वो देंगे। तो इस तरीके से ये जो टॉपिक है, this is purchase order and sales order. इसका मतलब होता है कि सप्लायर द्वारा सप्लायर को दिया गया order, purchase order, customer से आया हुआ order पर sales order, इन दोनों चीजों को प्रैक्टिकली मोड पे कैसे करना, किस प्रकार से मेंटेन करना, ताकि बिजनेस में order कैसे आएगा। क्योंकि क्या होता है, जब छोटा बिजनेस है तो यहां कोई प्रॉब्लम नहीं, जब बिजनेस बढ़ जाता है तो उस समय आपको मेंटेन करने का तरीका क्या होगा। तो चलिए अभी इसी प्रैक्टिकल, इसी टॉपिक को हम लोग Tally Prime के अंदर प्रैक्टिकल करते हैं, जिससे आपको order बनाना, order पहुंचना, order का माल डिलीवर्ड होना, ये सारी की सारी चीजें क्लियर हो रही है। तो बस अब आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखिए। अब हम इसको प्रैक्टिकल मोड में चलते हैं। चलिए स्टूडेंट, अभी हम लोगों ने जो purchase order, sales order को समझा है, बस हम इसी चीज को अब प्रैक्टिकल समझते हैं कि एक्चुअली प्रैक्टिकल में कैसा होगा। order क्या होता है अभी आपने समझा। अब हम Tally Prime के अंदर order कैसे बनाएंगे और order पे काम कैसे करना, इस चीज को अभी हम लोग समझने वाले। तो चलिए सबसे पहले अभी हमने यहाँ पर गए, हमने कंप्यूटर में गए। सबसे पहले देखिए लेजर बना भी सकते हो, तुरंत भी बना सकते हो। कोशिश करिए कि ज्यादा से ज्यादा बेटर है कि शॉर्टकट चलना है। मैं अधिकतर आपको शॉर्टकट की आदत डाल रहा हूं ताकि आपको वर्क फास्ट करें। तो सबसे पहले order ऑप्शन एक्टिवेट कहां से होगा उस चीज को भी समझना है। डेटर्स का नाम डालना है, इन्वेंट्री डालना है, जीएसटी डालना है, कॉमन चीज है। तो पहले लेजर भी आप यूज कर सकते हो, मैं बगैर लेजर यूज करे बता रहा हूं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले हम वाउचर में चलते हैं। Tally Prime में एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है कि order दिखता नहीं है जैसा टेली ईआरपी प्राइम में होता था कि एफ इलेवन में जाएंगे, एक्टिवेट करेंगे और आ जाएगी। यहां ऐसा नहीं है, यहां आपको order के लिए कहां जाना पड़ेगा, अदर वाउचर्स में चलेंगे और अदर वाउचर में आप यहां जैसे जाएंगे सो इनएक्टिव करेंगे और जैसे हमने यहां पर जाके एंटर किया तो ये हमारे सामने आ गए। यहां हमें क्या करना है, यहां आपको दिखाई देने वाला है purchase order, sales order. देखिए लास्ट में लिखा है control with F nine, control with F nine मैंने purchase order को यस किया और इसको यस हो गया। अब देखिए वैसे तो मैं बाद में जब जरूरत होगी sales order की तब यस कर दूंगा, मुझे अभी दो चीजों की जरूरत है। Purchase order यानी माल का order दूंगा, माल का order देने के बाद माल मेरे पास आ गया तो मैं उसको Receipt Note दूंगा। तो दो चीजों को यस करना है। फर्स्ट टाइम एक चीज करा, अदर वाउचर में गए, सेकेंड टाइम हमने क्या कर दिया, अभी हम फिर से शो इनएक्टिव पे जा रहे हैं, अभी हमने एंटर किया और अब मैं क्या कर रहा हूं, मैंने यहां Receipt Note को भी यस कर दिया। बस इतना करके आ जाइए। अब मैं अपने माल का order दे रहा हूं। मान लीजिए सबसे पहले अब order मिलेगा कहां, एक्टिवेट तो कर दिया आपने, अब देखने के लिए आप purchase में जाएंगे तो आपको purchase में ही मिलेगा purchase order और Receipt Note. जब sales में जाएंगे तो sales order और Delivery Note. तो हमने माल खरीदने का order दिया, किसको दिया हमने, हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड मुंबई को order दिया, या हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड हमने भोपाल की कंपनी को order दिया।
ये हमारा सन्ड्री क्रेडिटर्स कहलाएगा। बस एंटर एंटर करते जाइए। वैसे भी आपको यहाँ पूरी डिटेल तो रियल लाइफ पे डालना पड़ेगी, अगर अभी नहीं भी डाल रहे तो कंट्रोल ए करा। अब यहाँ order डिटेल पूछेगी कि भाई आप पैसा कितने दिन में देंगे, माल पैसा कैश देंगे चेक से देंगे, आपके द्वारा माल जो आएगा कंपनी से कितने दिन में पहुंचेगा, कौन से ट्रांसपोर्ट से माल आएगा, किस जगह पहुंच रहा है। किस जगह पहुंचने का मतलब ये होता है कि भाई मैं बैठकर, मैं मान लीजिए इंदौर से order दे रहा हूं और मेरे को माल देवास भिजवाना है, तो मैं इंदौर, भोपाल से खंडवा, भोपाल से आपका माल आएगा इंदौर, फिर इंदौर से आप देवास भेजोगे तो उल्टा सिस्टम हो जाएगा, पैसा चार्जेस लगेगा। मैंने order क्या बोला, भाई देवास वाली पार्टी है, डायरेक्ट वहीं उतार देना, बिलिंग मेरे नाम से कर देना। तो ये डिटेल होती है। गाड़ी का नंबर भी आ जाएगा, हमने यहां पर किया, order नंबर हंड्रेड डाल दिया, चाहो तो ऐसा यहां लिख दो P U R order hundred, ऐसा लिख दिया, कुछ लोग करते हैं। अब purchase के लिए हमने यहाँ purchase वर्ड को एंटर किया, purchase, बस कंट्रोल ए करके आ जाओ। किस चीज का order दे रहे हैं आप, मान लीजिए मैंने यहां पर गया, मैंने एलजी टीवी जो कि टीवी में आएगा, यहां पर हमने जीएसटी रेट सेट कर दिया, मान लीजिए ट्वेल्व परसेंट सेट करना था, कर दिया। ओके, कैटेगरी में जाएंगे तो यहां पर मेंशन कर देंगे कौन सी कंपनी की टीवी है, एलजी है, एलजी मेंशन कर दिया। काय में बेचते खरीदते हैं, पीस में, तो यहीं पर आपने पीस कर दिया। बस आप देखते चलिए और करते जाइए। अब जो डिटेल की जरूरत नहीं पड़ती है वहां से स्किप करना है तो कंट्रोल ए करा। देखिए मैंने ड्यू ऑन order कितनी तारीख का है, एक तारीख का। कितनी चीज का order दिया आपने, दस टीवी का order दिया। एक टीवी का प्राइस क्या डिक्लेयर हुआ है, टेन थाउजेंड रुपीज। फिर इसके अंदर गए हम, हमने CGST, duties and taxes, GST, central tax, फिर हमने यहीं पर SGST, duties and taxes, GST, state tax करा हमने। तो जो माल हमने एक लाख रुपए का माल प्लस टैक्स के साथ एक लाख बारह हजार रुपए का माल हमने अपनी कंपनी को आज की तारीख में order किया। अब मान लीजिए दो तारीख को माल आया, तो हम यहां पर क्या करेंगे, डेट बदलेंगे। अब दो तारीख को मेरे पास माल आ गया, कितना आया ये भी तो मुझे क्लियर करना पड़ेगा। तो मान लीजिए पूरा के पूरा माल आ गया, तो मैं क्या करूंगा, अब अपनी कंपनी को क्या देना पड़ेगा, Receipt Note. आप खुद ही देखिए, पहले order था, अब Receipt Note. मैंने दो तारीख को क्या बोला कि भाई हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड को जो माल का order दिया था, यहां खुद ही देखो ये order था, अब उसमें से क्या आया ऑटोमेटिक। अब, अब आपको माल डालने की जरूरत नहीं है कि कौन सा प्रोडक्ट हमने order किया था, कंप्यूटर को तब सारी चीज पता होगी। देखिए अब आप देख रहे हैं हमने कितने टीवी का order दिया था, order का नंबर क्या था, ये देखिए मैंने 10 टीवी का order किया था, पूरी 10 आ गई, तो बात ही खत्म हो गई, मैंने आपको वहां बता दिया था। बट अगर मान लीजिए पूरा माल न करते हुए कंपनी के पास स्टॉक में केवल 8 ही टीवी थे, तो उन्होंने मुझे 8 टीवी दी भिजवा दी। आप देखिए ये 8 आ गए मेरे पास आज की तारीख में डिलीवर हो। मेरे पास मैंने 10 टीवी का order किया था, मुझे 8 टीवी आ गए, तो मैंने 8 टीवी का कंपनी को एक Receipt Note दे दिया। अब क्या हुआ, अभी भी मेरी 2 टीवी बाकी है। अब मान लीजिए अभी मेरे पास माल नहीं आया, अब अगर मुझे देखना है कि मेरा माल order पेंडिंग कितना पड़ा है, तो आप जाइएगा डिस्प्ले में मोर रिपोर्ट्स में, यहां पर आप जब जाएंगे तो यहां स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट मिलेगा, यहां पर स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री मिलेगी, यहां पर purchase order आउटस्टैंडिंग में जाना, जिस लेजर का order देखना है या ऑल order देखना है तो आप खुद ही देखिए। 10 पीस order करी थी, अभी भी 2 पीस का बाकी आना बाकी है। अब क्या होने वाला है, मान लीजिए यहां अकाउंटिंग वाउचर में गए आप, अब हमने यहां पर क्या कर दिया, कुछ नहीं आया, मान लीजिए 1/5 को आया, 2 टीवी उस दिन अवेलेबल नहीं थी, तो क्या करूंगा, फिर 2 टीवी का फिर से order करने वाला, order से इन द सेंस order नहीं करना, अब वो माल आ जाएगा तो फिर एंट्री। अभी हम यहां पर गए, ये देखिए अब आपको पूरे माल का order की कोई जरूरत नहीं, सिर्फ 2 पीस नहीं आए तो केवल 2 ही पीस दिखेंगे, आप खुद ही देखिए। हुआ ये 2 पीस थे पेंडिंग, वो 2 पीस आ गए। मैंने एक लास्ट स्लाइड में आपको बताया था पेंडिंग order कहां दिखेगा। ये हुआ मेरा purchase order. अब same to same sales order. अब sales order का क्या हुआ, वैसे जाएंगे अदर वाउचर में। अब अदर वाउचर में जाने के बाद हमको किस चीज को यस करना है, सो इनएक्टिव करा, हम sales order में जाएंगे, हमने इसको यस किया। अभी हमने order किसको किया, हमारे पास किससे आया, हमारे कस्टमर से, तो कस्टमर से order आएगा तो कस्टमर का नाम जो भी हो गया, कस्टमर का नाम आया वीके इलेक्ट्रॉनिक्स, ये हमारा डेटर्स है तो हमने यहाँ डेटर्स ले लिया, पूरी डिटेल डाली, सेम प्रोसेस। अब order हमने करा, sales order के लिए हमने order नंबर 200 ले लिया और लेजर भी वैसे डाला, सेम सारी चीजें वैसी होने वाली है। अब देखिए मैंने कौन से प्रोडक्ट का order किया, एलजी टीवी। मेरे कस्टमर ने बोला मुझे 5 टीवी चाहिए, एक टीवी का रेट क्या सेट किया, 15,000।
प्लस सीजीएसटी, एसजीएसटी, ऐसे चौरासी हजार के टीवी का order मेरे पास आया। पर हुआ क्या कि मेरे पास पांच अवेलेबल नहीं थी, तीन ही अवेलेबल थी। तो मैंने भी कस्टमर को क्या करा, मेरे पास जो अवेलेबल होगी वही की वही करूंगा। तो order तो पूरा आया, फिर मैंने कस्टमर को क्या कर दिया कि कस्टमर को भिजवाया मैंने। अब कस्टमर को मैंने कितना भिजवा दिया आप खुद ही देखिए। यहां पर गए, अभी हमने Delivery Note को एक्टिवेट नहीं किया तो देखो नहीं आया। अब Delivery Note को हम एक्टिवेट कैसे करेंगे, यहां पर आ गए तो आप खुद ही देखिए, यहां पर आपको Delivery Note दिखने वाला है। एंटर किया, या गया, एक्टिवेट हो गया। अब कस्टमर को हमने तीन ही पीस भिजवाए, तो मैं क्या करने वाला हूं, तीन पीस भिजवाए तो वीके इलेक्ट्रॉनिक्स को ये देखिए बाकी के दो पीस और बाकी थे, या जो भी हमने तीन पीस बाकी थे, तो क्या कर रहे हैं, पांच में से अभी हमने क्या करा, अवेलेबल नहीं थे, तीन ही पीस भिजवाए। तो कस्टमर ने मेरे को क्या भिजवा दिया, Delivery Note. तो कस्टमर को हम जैसे जाएंगे Delivery Note आपको यहां पर मिल जाएगा। अब क्या हुआ, अभी भी पूरा प्रोडक्ट कहां पहुंचा है, अब भी वही बात आ गई जैसे अभी हमने इसको करा था। अभी हम देखने चले, डिस्प्ले में गए, फिर हम जाएंगे स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री, फिर हम जाने वाले हैं sales order आउटस्टैंडिंग, फिर काय पे जाएंगे ऑल order. ये देखिए पांच order मेरे कस्टमर से आया था, मैंने दो तीन पीस तो भिजवा दिए, दो अभी भी बाकी है। अब दो दिन बाद तीन दिन बाद और मेरे पास माल आ गया, कस्टमर का फोन आ रहा, सर दो पीस अभी भी बाकी थे, तो हमने कहा ठीक है आज इसको दो पीस भी हम भिजवा देते हैं। तो फिर क्या करेंगे, जो भी तारीख को हमने भिजवाए, दो पांच को आप भिजवा दिया, तो फिर Delivery Note, फिर हमने ये इस पर एंटर किया, बस एंटर करते जाइए। ये देखिए ये दो पीस ही आए। देखो कंप्यूटर ने क्या मेन चीज करी है, आपको याद रखने की जरूरत ही नहीं है कि कितने पीस अभी आना जाना बाकी है, पूरे की पूरे आ गए। तो इस तरीके से हमारे दोनों order कंप्लीट हुए। अभी order हुए हैं, अभी आप जाके देखेंगे डिस्प्ले में चलते हैं, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री, अब आप sales order में जाइए, कुछ भी नहीं मिलने वाला है, सबकी सब माल पूरा हो गया। अब माल आ गया, माल पहुंच गया, पर बिल कहां दिया, बिल अब हमें, हमें कंपनी से बिल आएगा। तो अब हम क्या करने वाले हैं आप खुद ही देखिए। अब जब हमारा माल कंपनी से मेरे पास पहुंच गया, मैंने Receipt Note दे दिया, सब कस्टमर का order मेरे पास आया, मैंने माल पहुंचा दिया, Delivery Note हो गया। अब हम क्या करने वाले, कंपनी से मेरा माल जो order था उसका बिल आया, तो मैं यहां जैसे जाऊंगा, ये देखिए बिल पर एंटर करूंगा तो यहां पर हम जैसे जाएंगे, ये देखिए माल के बिल की एंट्री करेंगे, ये देखिए ये आ गया, पूरे के पूरे दस पीस आ गए, उसकी पूरी एंट्री हमने यहाँ पर कर दी। ठीक उसी प्रकार से मेरे कस्टमर को भी बिल मांगेगा वो, तो मैं sales में गया, वीके sales में गए, मैंने दो टुकड़े में माल भिजवाया था, तो मैं दो टुकड़े में माल भिजवाया पर बिल एक ही दूंगा, तो एक बार इस पे एंटर करा, फिर एक बार इस पे एंटर करा, दो टुकड़े में जो माल भिजवाया था मैंने उसका बिल एक ही बना के दे रहा हूं, आपके सामने दिखाई दे रहा है। एक बार में तीन गए, एक बार में दो गए। तो इस तरीके से कोई भी माल का order पेंडिंग आपको शो नहीं होगा। ये होता हमारा purchase order and sales order. इसी तरीके से हमको यूज में लेना है। अगर आप डिस्प्ले में जाएंगे, इन्वेंट्री बुक्स में जाएंगे, आइटम में जाके देख लीजिए, हमने 10 टीवी, 10 टीवी आए थे, उसमें से हमने 5 टीवी बेचे, 5 अभी भी स्टॉक में बाकी है। तो इस तरीके से ये जो ऑप्शन था ये था हमारा purchase order, sales order कैसे करना है, मैंने सारी स्टेप बाय स्टेप बता दिया। अब यहाँ 50 order हो या 100 order हो, कौन सा माल आ रहा है उसकी भी सारी की सारी चीजें आपको।